आज मैं आपके साथ Broccoli white sauce pasta की रेसिपी शेयर करूंगा जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में बहुत ही सिंपल है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को और न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। स्वागत है आपका yashaswi's kitchen में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें पास्ता बॉयल करना है। तो पास्ता बॉयल करने के लिए पहले तो पानी लेना है। एक बर्तन में पानी ले लें, लगभग 1.5 से 2 लीटर पानी ले लें। उसमें ज़रा सा हमें डालना है नमक। नमक डालने के बाद पानी में एक बॉयल लेकर आएंगे, चाहे तो ढक दें या फिर बिना ढके, ढकने से थोड़ा जल्दी बॉयल आ जाएगा। एक बार हल्का बॉयल आ जाए, गर्म हो जाए पानी, इसमें मैं डालूंगा पास्ता। तो 250 ग्राम पास्ता लिया है मैंने। ये जो पास्ता है ये सूजी से बना हुआ है तो इसलिए हेल्दी है, मैदे का पास्ता नहीं है। इसे एक बार हल्के से चलाऊंगा और इसे 5 से 6 मिनट के लिए मैं मीडियम फ्लेम पर बॉयल करूँगा। तो 5 मिनट के बाद इसमें मैं ब्रोकली डाल रहा हूँ यहाँ पे। तो मीडियम साइज़ की ये ब्रोकली है। यहाँ पर मैंने गैस को कर दिया है लो फ्लेम पर। इसे भी एक बार हल्का चलाना है और फिर बस 2 मिनट के लिए इसे भी हमें पकाना है। तो जो ब्रोकली है ना उसे पार्शियली कुक करना है, ज़्यादा कुक नहीं करना, ओवर कुक नहीं करना। यही चीज़ पास्ता के साथ है, पास्ता को 80% कुक करना है। तो टोटल 8 से 9 मिनट के बाद हम एक बार चेक करेंगे तो ये जो पास्ता है ये बढ़िया कुक हो चुका है, ओवर कुक नहीं हुआ। तो ये जो पानी है अब इसका एक्सेस पानी जो इसमें बचा है इसे ड्रेन आउट कर देते हैं और चलते हैं वाइट सॉस बनाने की तरफ। तो वाइट सॉस बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, पैन को रखा है लो फ्लेम पर और इसमें मैं डाल रहा हूँ बटर के कुछ क्यूब्स। बटर जब हल्का मेल्ट होके ना हल्का गर्म हो जाए तो इसमें मैं लहसुन की कुछ कलियाँ डालूंगा जिसे मैंने बारीक चॉप किया हुआ है। 8-10 की लहसुन की कलियाँ हैं ये। और ध्यान रखना कि बटर ना जल जाए, इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए हम पकाएंगे लगभग 30 सेकेंड के लिए। जब लहसुन हल्का सा पक जाए उसके बाद मैं इसमें मैदा डालूंगा। तो मैदा हमें जितनी बटर की क्वांटिटी थी ना उतना ही क्वांटिटी मैदे की रखनी है। तो यहाँ पे मैंने 2 टेबलस्पून मैदा लिया है। अब इसे लो फ्लेम पर मैं पकाऊंगा, इसका कलर ना चेंज हो जाए, मतलब ब्राउन कलर का ना हो जाए मैदा, बस हल्का इसे पकाना है जब इसका कच्चापन निकल जाए मैदे का। 1 मिनट के लिए इसे चलाते हुए हमें पकाना है। उसके बाद इसमें हम धीरे धीरे कर कर दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूध की क्वांटिटी जो है वो 300 ml ली है, लेकिन एक साथ सारा दूध नहीं डालना, धीरे धीरे करके डालना है और कंटिन्यूसली चलाना है ताकि कोई जो लम्ब है वो इसमें फॉर्म ना हो, कोई गांठें ना पड़े इसमें, इसलिए कंटिन्यूसली इसे चलाना है। गैस को मैंने लो फ्लेम पे ही रखा है।
तो इसमें दूध डालने के बाद और उसे 2 से 3 मिनट पकाने के बाद यहाँ पर मैं 2 इसमें चीज़ क्यूब्स डाल रहा हूँ। तो ये जो है चेडार चीज़ है या फिर प्रोसेस चीज़ कह लें, वो ले लो आप। 2 चीज़ क्यूब्स लिए मैंने, वो ऐड करता हूँ और इसे मेल्ट होने तक फिर इसे चलाते हुए हमें पकाना है। एक मीडियम थिक कंसिस्टेंसी का हमें वाइट सॉस प्रिपेयर कर लेना है। जब इसमें चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाए, इसमें मैं स्वादानुसार नमक डालूंगा। आधी चम्मच नमक लिया है, चिली फ्लेक्स डालूंगा इसके बाद। तो ये आधी चम्मच चिली फ्लेक्स ली है मैंने। इसके बाद 5-6 मैं कुटी हुई काली मिर्च डाल रहा हूँ इसमें, और इसके बाद ऑरिगेनो जो होता है सीजनिंग वो डाल रहा हूँ। तो इन सभी चीज़ों को अब हमें इस वाइट सॉस में अच्छे से मिक्स करना है और लगभग 1 मिनट के लिए फिर से लो फ्लेम पर हमें पकाना है। तो लगभग 7 से 8 मिनट के बाद जो ये है वाइट सॉस है वो हमारा रेडी हो जाएगा। और एक बार जब ये रेडी हो जाए, इसमें हम जो पास्ता हमने बॉयल करके रेडी कर रखा था वो ऐड करेंगे। तो ये पास्ता और ब्रोकली इसमें ऐड कर देते हैं और इसमें वाइट सॉस में इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो एक बार ये पास्ता और ब्रोकली इसमें वाइट सॉस में अच्छे से जब मिक्स हो जाए, इसमें और भी इसे चीज़ी फ्लेवर देने के लिए ना, वो चीज़ पुल वाला लुक देने के लिए मैं ऐड कर रहा हूँ मोज़रेला चीज़, और इसे एक बार अच्छे से मिक्स करूँगा और गैस को मैं ऑफ़ कर दूँगा और इसमें वो चीज़ पुल वाला बढ़िया लुक आएगा, क्रीमी फ्लेवर और भी ज़्यादा हमारे जो पास्ता है उसका बढ़ जाएगा। और फिर इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं और इन्जॉय करते हैं। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा जो वाइट सॉस Broccoli pasta है ये बनकर एकदम रेडी। आप देख सकते हो चीज़ पुल वाला लुक इसमें आ रहा है, कितना बढ़िया लग रहा है। तो इसे फटाफट से सर्व करते हैं। तो ये जो पास्ता है इसे सर्व करने के बाद इसे थोड़ा सा देसी टच देते हैं। इसकी गार्निशिंग कर रहा हूँ चिली फ्लेक्स से, वो कुटी हुई काली मिर्च से और ऑरिगेनो एंड सीजनिंग से। और इसका बेस्ट टेस्ट ना इसे गर्मा गर्म खाने में ही आएगा। तो ये हमारा Broccoli white sauce pasta बनकर बिल्कुल रेडी है। देखने में लग रहा है ना कितना बढ़िया।
देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी तो ये है ही, क्योंकि जो पास्ता है वो सूजी से बना हुआ है और ब्रोकली अपने आप में ही बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है। और जो वाइट सॉस है ये थोड़ी सी क्रीमी है, चीज़ी है, फ्लेवर इसका काफ़ी बढ़िया है, बस थोड़ा सा फैट है, लेकिन ओवरऑल एक ये बैलेंस डाइट है, बैलेंस्ड मील है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी, आपको भी बहुत पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दें, मेरे चैनल yashaswi's kitchen को सब्सक्राइब कर दें, ये वीडियो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मैं इसे फ़िलहाल एंजॉय करता हूँ, आप भी ज़रूर ट्राई करिए, ये रेसिपी आपको भी बहुत पसंद आने वाली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.